आज हम किलास 1 की उर्दू की किताब का लेक्चर नमबर 6 पढ़ेंगे डियर स्टूडेंट्स सबसे पहले हम इल्फाज माईनी पढ़ते हैं इल्फाज माईनी धेर बहुत सा धेर बहुत सा अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी गोर से तवज्जा से जिन्दगी हयात जिन्दगी हयात मुनकिद इन्तिजाम इखलाक अच्छी बातें इन्साफ बराबरी बेहद बहुत ज्यादा बेहद बहुत ज्यादा पाकीजगी पाकी पाकीजगी पाकी मालूम इलम या जानना पिदाइश पैदा होना मुकाबला करना सामना करना अल्ला को प्यारा होना फौत होना अल्ला को प्यारा होना फौत होना आला अच्छे आला अच्छे नहायत बहुत ज्यादा नहायत बहुत ज्याद़ शफकत, मुहबब, दिल दुखाना, तकलीफ देना, दिल दुखाना, तकलीफ देना, रहम दिली, नरम दिली, रहम दिली, नरम दिली, मुतासर, असर अन्दाज, तरीकों, असूलों, तरीकों, असूलों, इमानदार, दियानतदार, मालिक, आका, मालिक, आका, जी तो डियर स्टूडेंट्स, इल्फाज मैनी हमने पढ़े, आगे हम जुम्ले बनाते हैं, पहला जुम्ला है, धेर, दादी अम्माने, धेर सारी, दुआएं, दी, दादी अम्माने, धेर सारी, दुआएं दी, मुकाबला, अली के, स्कूल में, तक्रीरी मुकाबला, मुनकिद किया, जा रहा था, अली के, स्कूल में, तक्रीरी मुकाबला, मुनकिद किया, जा रहा था, अली के, स्कूल में, तक्रीरी मुकाबला, मुनकिद किया, जा रहा था, अली के, स्कूल में, तक्रीरी मुकाबला, मुनकिद किया, जा रहा था, शवकत, हमें बच्चों के साथ, शवकत से पेश आना चाहिए, हमें बच्चों के साथ, शवकत से पेश आना चाहिए, पाकीज़गी, अल्लह ताला को पाकीज़गी बहुत पसंद है, अल्लह ताला को पाकीज़गी बहुत पसंद है, मतासर, कुफार भी, आप सलिल्लाहो अलेहिए वालेहिए वसल्म के इखलाक से बेहद मतासिर थे, कुफार भी, आपके इखलाक से बेहद मतासिर थे, स्टूडेंट्स, अब हम इसकी मशक देखते हैं, मशक में पहला सवाल है, दर्जेल इल्फाज से दुरुस्त लफज लगा कर खाली जगा पूर करें, हजरत बीबी आमना, आखरी, मक्का, मुहम्मद सलिल्लाहो अलेहिए वालेहिए वसल्म, ये चार इल्फाज, डियर स्टूडेंट्स, इन्होंने दिये हैं, हमने इन तमाम खाली जगों में इनको मुनासिब जगा पर लगा कर खाली जगा को पूर करना है, नमबर बन पे देखते हैं, हमारे प्यारे नबी सलिल्लाहो अलेहिए वालेहिए वसल्म डैश में पैदा हुए, आपने बिटा जैसा के लेसन में भी पढ़ा था, के हमारे प्यारे नबी सलिल्लाहो अलेहिए वालेहिए वालेहिए वसल्म मक्का में पैदा हुए, तो यहां पे इनी में से देखें, हमारे पास लफ़ज आगया मक्का, नमबर टू है, हमारे प्यारे नबी सलिल्लाहो अलेहिए वालेहिए वालेहिए वसल्म के दादा आपको डैश के नाम से पुकारते थे, जी तो डियर स्टूडेंट्स, ये भी आप लोग पहले लेसन में पढ़ चुके हैं, और इनी खाली जगों में से आपने इसमें खाली जगा पूर करनी है, हमारे प्यारे नबी सलिल्लाहो अलेहिए वालेहिए वालेहिए वसल्म के दादा आपको मुहम्मद के नाम से पुकारते थे, नम्बर तीन है, हमारे प्यारे नबी सलिल्लाहो अलेहिए वालेहिए वालेहिए वसल्म की वालिदा का नाम डैश है, हमारे प्यारे नबी सलिल्लाहो अलेहिए वालेहिए वालेहिए वसल्म की वालिदा का नाम हजरत बीबी आमना है, हजरत बीबी आमना है, नम्बर चार है, आप सलिल्लाहो अलेहिए वालेहिए वालेहिए वसल्म तमाम नबीों में डैश नबी हैं, आप सलिल्लाहो अलेहिए वालेहिए वालेहिए वसल्म तमाम नबीों में आखरी नबी हैं, डियर स्टूडेंट्स, अब हम यूनट नमबर चार के सवाल जवाब देखते हैं, हजरत मुहम्मद सलिल्लाहो अलेहिए वालेहिए वसल्म सवालात के जवाबाद तहरीर करें, सवालात के जवाबाद तहरीर करें, सवाल नमबर एक है, हमारे प्यारे नबी सलिल्लाहो अलेहिए वालेहिए वसल्म के वालिद का नाम क्या था? हमारे प्यारे नबी सलिल्लाहो अलेहिए के वालिद का नाम क्या था? जवाब है, हमारे प्यारे नबी सलिल्लाहो अलेहिए वालेहिए वालेहिए वसल्म के वालिद का नाम हजरत अब्दुल्लाह है, हमारे प्यारे नबी सलिल्लाहो अलेहिए वालेहिए वालेहिए के वालिद का नाम हजरत अब्दुल्लाह है, सवाल नमबर दो, हमारे प्यारे नबी सलिल्लाहो अलेहिए वसल्म बच्चों के साथ कैसे पेश आते थे? हमारे प्यारे नबी ﷺ बच्चों के साथ कैसे पेश आते थे जवाब आप ﷺ बच्चों के साथ निहायत शफकत के साथ पेश आते थे सवाल नमबर तीन हमारे प्यारे नबी ﷺ कहां पैदा हुए हमारे प्यारे नबी ﷺ कहां पैदा हुए जवाब हमारे प्यारे नबी ﷺ अरब के शहर मक्का में पैदा हुए सवाल नमबर चार है हमारे प्यारे नबी ﷺ का नाम मुहम्मद किस ने रखा हमारे प्यारे नबी ﷺ का नाम मुहम्मद किस ने रखा जवाब हमारे प्यारे नबी ﷺ का नाम मुहम्मद उनके दादा हजरत अब्दुल्मुतलिब ने रखा हमारे प्यारे नबी ﷺ का नाम मुहम्मद उनके दादा हजरत अब्दुल्मुतलिब ने रखा जी तो डियर स्टूडेंट्स हमारा आज का लेक्चर मुकमल हुआ लेक्चर के साथ ही हमारा सबक भी मुकमल हुआ इन्शालला कल एक नए सबक के साथ दुबारा मिलेंगे अल्ला हाफिज